Hello friends and welcome you in the in my new video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं protuse को हम Proteus professional eight soft Proteus eight software को यूज़ कैसे करें, ठीक है। Proteus एट इज ये एक सॉफ्टवेयर है इलेक्ट्रिकल सिमुलेशन के लिए, इलेक्ट्रिकल सर्किट या फिर PCB डिज़ाइन करने के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, और इवन सिमुलेशन के लिए, इवन कई कॉलेजेस में इसका इस्तेमाल प्रैक्टिकल करने के लिए भी किया जाता है। चलिए तो ये सॉफ्टवेयर को शुरू करते हैं। ये सॉफ्टवेयर के आइकन पर क्लिक करके इसे शुरू किया, ये लोड होने लगा है। ये सॉफ्टवेयर ये सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और इसे डाउनलोड कैसे करना है इसका वीडियो ऑलरेडी हमारे रोबोस्लॉग चैनल पर अवेलेबल है, तो आप वहाँ वहाँ से जाके उस वीडियो को देखकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हमें सॉफ्टवेयर में क्या-क्या मिलता है वो देख लेते हैं जरा। सबसे पहले यहाँ पर है गेटिंग स्टार्टेड, यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन मिलेगा कि कैसे स्टार्ट करना है, आपको यहाँ पर सीखना है, इस ये सॉफ्टवेयर को चलाना है schematic कैप्चर के लिए, मतलब आप सर्किट डायग्राम कैसे डिजाइन करोगे, PCB डिजाइन, PCB layout कैसे तैयार करोगे। उसके अलावा है simulation के लिए माइग्रेशन गाइड और व्हाट्स न्यू, मतलब आप अपडेट करोगे तब क्या नहीं आएगा इसके लिए। चलो इसमें से हम PCB लेआउट कैसे बनाते हैं वो देख ले देखते हैं कि ये हमें क्या कैसे दिखाता है। PCB लेआउट पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको क्या-क्या करना है स्टार्ट से लेके एंड तक PCB डिजाइन के लिए, सारा आपको डॉक्यूमेंटेशन विथ एग्जाम्पल के स्क्रीनशॉट्स के साथ आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप डायरेक्ट जंप भी कर सकते हैं इंडेक्स में, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर ये सिमुलेशन का भी है, ये डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल है कि कैसे करना है आपको, कहाँ से कंपोनेंट लेने हैं, ये सब यहाँ पर आपको, ये आप ऐसे इंडेक्स से डायरेक्ट भी चूज कर सकते हैं आपको क्या लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको सारा मिल जाएगा। उसके अलावा नीचे है हेल्प, हेल्प में आपको कौन, कौन से कंपोनेंट कैसे यूज करना है उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी हुई है, ठीक है। जैसे ये होम हेल्प, यहाँ पर आप को कौन कौन सी बेसिक फॉल्ट आ सकते हैं और आपको कैसे सॉल्व करना है वो सारे टूल्स के ट्यूटोरियल मिल जाएंगे इधर, ठीक है। उसके उसके बाद नीचे आता है अबाउट, तो इसमें ये सॉफ्टवेयर का वर्जन, अपडेट्स अवेलेबल, कहाँ तक इसका लाइसेंस है वो सब। हालांकि ये पायरेटेड है ये सॉफ्टवेयर, यहाँ पर उसके आपको डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। ये से, ये सॉफ्टवेयर बना है लैब सेंटर electronics ने, ये एक डेवलपर ग्रुप है जिसने इस, इस सॉफ्टवेयर को बनाया है। यहाँ पर आपको एक, यहाँ पर ये आपका ब्लॉक है स्टार्ट का, यहाँ पर आप ओपन प्रोजेक्ट, मतलब आपने जो पीछे बनाया है ये प्रोजेक्ट आप ओपन कर सकते हैं। न्यू प्रोजेक्ट, देखिए यहाँ पर ओपन प्रोजेक्ट करते हैं तो यहाँ पर ये पहले से बने हुए प्रोजेक्ट है मेरे दो, यहाँ से मैं सीधा सीधा डायरेक्ट उसे ओपन कर सकता हूँ। यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करके नया प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं वो है, वो हम बाद में दिखाता हूँ मैं। यहाँ पर इंपोर्ट लेगेसी, मतलब आपको अगर कुछ इंपोर्ट करना है, जैसे कि कोई बोर्ड है, डेवलपमेंट बोर्ड है, arduino है, ESP है, उसे आप यहाँ रास्पबेरी पाई है, उसका उसका अगर डेटा शीट नहीं है, इस, इसका डेटाबेस नहीं है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ओपन सैंपल, मतलब इसमें कुछ पहले से एग्जाम्पल्स है, अगर आप पूरी मेहनत नहीं करना चाहते हैं तो आप उसमें से जो आपके रिलेटेड एग्जाम्पल है उसे लेकर आप उसमें देख सकते हैं रीडिंग, और उसे आप ऑब्जर्व करके नया कुछ बना सकते हैं। ये ओपन सैंपल यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे इन लोगों ने एग्जाम्पल दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ से सिंपली आपको क्लिक करके ओपन करना है। बहुत सारे इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पर रिसेंट प्रोजेक्ट जो आपने रिसेंटली जिस पर वर्क किया है वो आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर अपडेट वर्जन के लिए जो आपको अपडेट कौन जो भी नया अपडेट आएगा इधर बता देगा। पर हालाँकि मेरा पायर लाइसेंस वर्जन नहीं है, इसलिए मैं इसे अपडेट नहीं कर सकता मेरे वाले में। आप कर सकते हो अगर आप उसका क्रैक वर्जन या लाइसेंस वर्जन खरीदते हो तो, ठीक है। यहाँ पर है फाइल सिस्टम हेल्प जो कि होता है ये सब जगह। यहाँ पर यहाँ पर बहुत सारे शॉर्टकट भी दिए हुए हैं, जैसे कोई न्यू schematic आपको न्यू प्रोजेक्ट ओपन करना है तो यहाँ से ना करने की जगह आप सीधा यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। पुराना वाला है उसे खोलना है तो खोल सकते हैं। सेव करने के लिए है, ये आप एग्जिट करने के लिए प्रोजेक्ट, ये home screen के लिए अगर आप किसी और स्क्रीन पर और अगर आपको home screen पर जंप करना है इसके लिए है, ये simulation के लिए है कि आप अरे सॉरी schematic कैप्चर के लिए, ये आपका PCB layout का वाला फॉर्म डायरेक्ट खोलने के विंडो खोलने के लिए है, ठीक है। और यहाँ पर ये मतलब ये एक protuse एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे सॉफ्टवेयर इन लोगों ने एम्बेडेड करके दिए है। मतलब ये बहुत एक एक से ज्यादा सॉफ्टवेयर है ऐसा कह सकते हो आप, ये बहुत ही बेस्ट कैटेगरी का सॉफ्टवेयर है। और इसकी एक खास बात कि आप रियल लाइफ में कंपोनेंट्स जैसे यूज कर सकते करते हैं वैसे आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं जो सिर्फ मैथमेटिकल कमांड पर चलते हैं, जैसे कि आप मॉस्फेट या ट्रांजिस्टर है जिसे आप डायरेक्ट किसी और वोल्टेज सोर्स से ड्राइव नहीं कर सकते, आपको उसके लिए उसका मैथमेटिकल जो गेट ड्राइव होता है वही यूज करना पड़ता है जो उसके मैथमेटिकल कंपोनेंट से चलता है। पर ऐसा इसमें नहीं, आप इसे ऑप्टोकपलर से या और किसी भी वोल्टेज सोर्स से आप इसे ड्राइव कर सकते हैं। मतलब एक रियल लाइफ में सर्किट जैसे वर्क करती है ना, ये बिल्कुल वैसे कर सकता है। चलो तो एक न्यू प्रोजेक्ट कैसे खोलते हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले क्लिक करो न्यू प्रोजेक्ट पर, ठीक है। यहाँ पर ये आपको प्रोजेक्ट का नाम देखा और ये इसका एक्सटेंशन है P D S P R J. ये आपको नहीं छेड़ना है, एक्सटेंशन यही रहेगा। आप माई न्यू प्रोजेक्ट का नाम बदल, बदल दीजिए। जैसे मैं इसको देता हूँ my my new try, my new try, ठीक है। न्यू का स्पेलिंग गलत हो गया, सॉरी, ठीक है। माई न्यू ट्राई करके हमने ये नया प्रोजेक्ट लिया। अब यहाँ पर ये है इसका पाथ, मतलब ये कहाँ पर स्टोर होगा, मेमोरी लोकेशन, तो सी ड्राइव यूजर Prarthit डॉक्यूमेंट, ठीक है। यहाँ पर ये स्टोर होगा। अगर आप इसको ब्राउज करके डेस्कटॉप या किसी और ड्राइव में स्टोर करना चाहते हैं तो आप ये जो आप यहाँ से ब्राउज करके इसकी लोकेशन चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा न्यू प्रोजेक्ट है, इसलिए हमने इसे न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक किया हुआ है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट करने के बाद हमें ये पूछेगा आप schematic सिलेक्ट करना है या नहीं, do not create schematic, और दूसरा है create schematic from a selected template. अब यहाँ पर हमें फिलहाल ये आपको टेम्पलेट देगा अलग अलग पोर्ट्रेट, लैंडस्केप, अलग अलग साइज के है, पर यहाँ पर मैंने इसे फिलहाल के लिए डिफॉल्ट रखा है, ठीक है, क्योंकि हमें बेसिक simulation ही करना है, हमें प्रिंट आउट की जरूरत नहीं है। उसके बाद है Do not create a PCB layout और और है क्रिएट PCB layout, मतलब आपको इसका PCB layout चाहिए कि नहीं, तो हम PCB layout पर बाद में आएंगे, फिलहाल हम सिमुलेशन सीख रहे हैं। फिर हम आगे वाले आने वाले वीडियो में ये भी सिखाएंगे कि इसके PCB layout कैसे बनाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट, यहाँ पर फर्मवेयर है इस प्रोजेक्ट में, नो फर्मवेयर प्रोजेक्ट और क्रिएट फर्मवेयर। फर्मवेयर मतलब अगर आप कोई रेडीमेड डेवलपमेंट बोर्ड है, जैसे हमारा मैंने बताया Arduino STM32 को यूज करना चाहते हैं, यहाँ पर जैसे एग्जांपल दे रखा है 8051 फैमिली का ये बोर्ड आप सिलेक्ट कर सकते हैं। पर हमें यहाँ पर नो फर्मवेयर, हम बेसिक इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक सर्किट कैसे वर्क करती है उसका सिमुलेशन हम सीखने की ट्राई कर रहे हैं। ये सब हम आने वाले वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट मतलब फिनिश, हमने हमें यहाँ बता रहा है कि हमने क्या क्या लिया, तो हमने schematic टेम्पलेट लिया है, ठीक है, और हम इस लोकेशन में वो स्टोर होगा। और यहाँ पर नो PCB layout और नो फर्मवेयर हमने वो सिलेक्ट नहीं किया, ठीक है। और हम, हम सिलेक्ट करते हैं यहाँ पर फिनिश, और ये हमारा एक नया विंडो खुल गया जहाँ पर ये हमारा प्रोजेक्ट विंडो है जहाँ पर हम अपने कंपोनेंट को कनेक्ट करेंगे वायर से। ये हमारा व्यू है, यहाँ से हम पूरी स्क्रीन का ओवरव्यू ले सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ मानो यहाँ पर ये हमारा फुल स्क्रीन है, पर जैसे कि हम यहाँ से इसे जूम इन जूम आउट करते हैं, ये इसे जूम किया जूम आउट किया, तो क्या होगा, हम स्क्रीन का कोई थोड़ा सा पोर्शन नहीं देख पाएंगे, जो, जो पोर्शन देख पाएंगे वो यहाँ पर ग्रीन लाइन करके आएगा। हम इसे मूव करके पूरा पोर्शन देख सकते हैं। जैसे कि कोई बड़ी सर्किट है और हम एक बार में नहीं देख सकते, ठीक है, तो हम यहाँ से जूम करके उस सर्किट को एक हिस्से को देखेंगे अगर बहुत सारे कंपोनेंट हुए तो। और अगर हमें किसी एरिया पर फोकस करना है तो हम इसे हिला के यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से जूम इन जूम आउट करके हम देख सकते हैं एग्जैक्टली हमारी सर्किट कहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर हमें बहुत सारे टूल मिलते हैं इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट के, जैसे यहाँ पर ये कंपोनेंट मोड है, यहाँ पर यह ऑलरेडी सिलेक्टेड है, यहाँ पर यहाँ पर हमें पी और एल मिलता है। पी से हम कंपोनेंट पिक कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। यहाँ पर सिंपल हमें कीवर्ड टाइप करना होता है। यहाँ पर हम जैसे कि मान लो मैं टाइप कर रहा हूँ battery, B A double T, हमें यहाँ पर पूरा कंपोनेंट टाइप करने की भी जरूरत नहीं, यहाँ पर अपने आप मुझे दिखा देगा। यहाँ पर इन्होंने मुझे बैटरी और उससे रिलेटेड जो भी यहाँ पर कंपोनेंट्स है उसके कीवर्ड से मैच करते वो दिखा दिए। यहाँ पर देखो ये बैटरी, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये डबल मल्टी सेल बैटरी है, ठीक है। यहाँ पर ये डॉट करके आपको यहाँ पर इसका प्रीव्यू भी मिलेगा इसका schematic का, और यहाँ पर आपको इसका PCB प्रीव्यू मिलेगा। हालांकि आप जानते हैं बैटरी अब PCB पर फिट नहीं हो सकती, इसलिए इसका PCB पैकेज अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको क्लिक कर सकते हैं, तो यहाँ पर हमारे पिक लिस्ट में, यहाँ पर जो हमारी ऑब्जेक्ट लिस्ट है उसमें स्टोर होगा। ये हमारी ऑब्जेक्ट लिस्ट है, ठीक है। यहाँ पर ये हमने ऑलरेडी स्टोर किया हुआ है। अब देखिए हम और एक लेते हैं एलईडी, हमें एलईडी बल्ब चाहिए, यहाँ पर हम एलईडी बल्ब लेते हैं, एलईडी, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारी एलईडी, अगर आपको जल्दी से चूज करना है तो आप यहाँ पर कलर के साथ लिखिए कौन सी एलईडी। मैं लिखता हूँ ब्लू एलईडी, ब्लू एलईडी, ठीक है, तो यहाँ पर ब्लू एलईडी आ गई। अब यहाँ पर ये मल्टी कलर एलईडी भी हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर ये ब्लू और येलो एलईडी है, बराबर सेल्फ फ्लैशिंग, मतलब ये दो कलर में है। तो चलिए इसे ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका schematic और ये एलईडी का ये कोई जेनेरिक कंपनी की होगी, इसलिए यहाँ पर इसका schematic नहीं है हमारे पास, ठीक है, वरना आपको इसका PCB लेआउट भी मिल मिलेगा। यहाँ पर हमने लिया और इसे क्लिक किया दो बार, मतलब ये भी हमारे पास आ गया, ठीक है। चलो अब रजिस्टर सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो हम इधर लिखते हैं हंड्रेड ओम रजिस्टर, चाहिए मान लेते हैं हमें हंड्रेड ओम रजिस्टर चाहिए, चाहे हालांकि हमें मिल तो कोई भी सकता है, ठीक है। ओम स्पेस भूल गया, सॉरी। तो यहाँ पर ऑलरेडी हमें रजिस्टर दिखाने लगे, पर हम आर ई एस I S, ठीक है, स्पेस छोड़नी पड़ेगी, R E S I S, मतलब ये सारे रजिस्टर है, ठीक है। अब इसमें ये कुछ पोटेंशियोमीटर है, कुछ नॉर्मल ट्रिम पॉट है, तो कुछ नॉर्मल रजिस्टर है, ठीक है। अब जैसे हम इसका लेआउट मिल रहा है हमें, यहाँ पर ये सारे पोटेंशियोमीटर है और ये नॉर्मल रेजिस्टेंस है। देखिए ये हमारा रेजिस्टेंस है और इसका PCB लेआउट ये एसएमडी में है, तो इसका ये PCB लेआउट एसएमडी के मुताबिक हमें मिल रहा है, ठीक है। यहाँ से हम इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। अब हमारे पास हो गए तीन कंपोनेंट, तो हम इससे हम हमारी बेसिक सर्किट अब बना सकते हैं। तो हम आज सिर्फ बेसिक सर्किट बनाकर देखेंगे कि वो वर्क कैसे करती है, ठीक है। तो हम इधर ओके क्लिक कर देते हैं, जिससे हमें ये तीन कंपोनेंट मिल गए। तो इसे सबसे पहले यहाँ लाके बीच में प्लेस करते हैं। सबसे पहले हम इसे जूम कर लेते हैं, ठीक है। इतने एरिया में हम हमारा काम हो जाएगा आसानी से। सबसे पहले हम लेते हैं एलईडी, क्लिक किया और इधर हमने उसे प्लेस किया, ठीक है। ये आ गई एलईडी। अब है हमारी बैटरी, तो इधर बैटरी भी प्लेस कर दी, ठीक है। ये हमारी मल्टी सेल बैटरी, हमने इसे नाइन नाइन वोल्ट पर रखा है, मतलब ये डेढ़ डेढ़ वोल्ट के आसानी से ये हमारे छह सेल के बराबर होगा, ठीक है। ये मल्टी सेल या इसे आप सिंगल सेल लेके भी आप इसके वोल्टेज एडजस्ट कर सकते हो, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और ये हमारा रजिस्टर, तो हमने क्लिक किया और यहाँ पर ये बैटरी हमने एलईडी का करंट लिमिट करने के लिए रजिस्टर रख दिया। अब हमें इसके कनेक्शन जोड़ने हैं, तो इसके जो टर्मिनल है उन उसको हमें आपस में जोड़ना पड़ेगा। ये जोड़ दिया, ठीक है, एकदम सिंपल है इसको जोड़ना। ये दूसरा टर्मिनल आया और इसे हमने यहाँ पर जोड़ दिया। और अगर इसे आपको वायर को कहीं मोड़ना है तो पहले आप उसे वहां पर क्लिक कीजिए और वहां से मोड़िए, तो ये बिल्कुल आप जैसा चाहेंगे वैसा ही मोड़ेगा। अब इसका रेजिस्टेंस है इलेवन की, तो इस पर जब ये हाईलाइट होगा तो हमने क्लिक किया और इसका रेजिस्टेंस हम घटा के कर देते हैं फिलहाल के लिए थाउजेंड ओम। यहाँ पर हम थाउजेंड भी लिख सकते हैं और वन के भी लिख सकते हैं, दोनों चलेगा, ठीक है। ये हो गया थाउजेंड ओम रेजिस्टेंस। ये हमारी एलईडी और ये बैटरी सीधी कनेक्ट है, मतलब ये जैसे हम सिमुलेशन ऑन करेंगे बैटरी से सीधा बल्ब जलने लगेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके वोल्टेज भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है।
तो अब चलो इसे सिमुलेट करके देखते हैं। तो यहाँ पर सिमुलेट के लिए आपको नीचे प्ले बटन है, उसे क्लिक करना है। ये किया, ये एलईडी ऑन हो गई। ये येलो और ग्रीन के कलर, ब्लू के कलर में ही किसी भी कलर पर ऑन होती है, ठीक है, मल्टी कलर एलईडी है। ये हमें इसे स्टॉप करने के लिए यहाँ पर ये स्टॉप बटन है, इसका स्टॉप simulation, ये हमारा simulation पॉज करने के लिए। अगर आप कोई टाइम डिले वाला simulation लेते हो जिसमें आपको टाइम को बीच में पॉज करके रीडिंग लेना है तो उसके लिए आप पॉज यूज कर सकते हो, वरना ये सिंपल simulation के लिए आपको स्टॉप या पॉज दोनों का यूज कर सकते हो। एक बार फिर से करके दिखाता हूँ। ये प्ले किया, ये बल्ब ऑन हो गया, मतलब यह आपको सिमुलेट करके दिखा रहा है कि बल्ब ऑन हो रहा है, ठीक है। तो बस ये ये रहा हमारा पहला बेसिक simulation का वीडियो। इसके बाद हम आगे आने वाले वीडियो में और डिटेल में स्विचिंग का ऑपरेशन, रेक्टिफायर ऑपरेशन और सीआरओ भी कैसे यूज करते हैं वो भी देखेंगे इसमें, ठीक है। और यहाँ से आप इस प्रोजेक्ट को सेव भी कर सकते हैं, तो हम फिलहाल इसे सेव कर लेते हैं। ऑलरेडी हमारा फोल्डर बना हुआ है तो हमने इसको इस फोल्डर में सेव कर लिया, ठीक है। ओके, तो आज के आज के लिए इतना ही, और दूसरे वीडियो में हम दिखाएंगे कि इसका इससे रेक्टिफायर कैसे बनाया जाए। Okay, thank you.